नमस्कार, Mudde Ki Baat में आपका स्वागत है। मैं हूँ मनोज मनु। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मध्यप्रदेश की सियासत में महिलाओं की हिस्सेदारी पर बात होगी। साथ ही सत्ताधारी बीजेपी और कांग्रेस को डिकोड करेंगे कि कोर कमेटी में कितनी भागीदारी है महिलाओं की। आज मैं आपको बीजेपी में महिला के लीडर के नाम बताऊँगा जिस पर जनता की नजर है, और दोनों ही पार्टियाँ, एक अकेली पार्टी नहीं, दोनों ही पार्टियाँ आखिर महिलाओं को लेकर क्या सोचती हैं, क्या वाकई उन्होंने अपनी अपनी पार्टी में महिलाओं को वो स्थान दिया, महिलाओं को आगे बढ़ाया और मुख्य धारा में लेकर आए, उस पर बात होगी। साथ ही बात होगी आखिर ये दिल का मामला क्या है, क्यों हार्ट अटैक से लोगों की जान जा रही है। लेकिन सबसे पहले बात मध्यप्रदेश और बीजेपी की सियासत में महिला शक्ति की। तो भैया महिलाओं की बात आज हम कर लेते हैं, क्योंकि इस साल के आखिर में विधानसभा चुनाव है और मध्यप्रदेश में महिला वोटर्स 48% है। उसके बावजूद प्रदेश के पास महिला लीडरशिप को लेकर कोई उस तरीके से बड़े चेहरे नहीं हैं जिस तरीके से चेहरे पुरुषों की हैं, मेल्स के हैं। और जो महिला, महिला लीडर्स हैं भी, उन्हें वो पद नहीं दिया गया है जिससे वो कभी आगे निकल पाएं, बड़े नेता बन पाएं, बड़े चेहरे बन पाएं, मुख्यमंत्री तक पहुँच सकें। रोचक और मुद्दे की बात यह है कि संगठन में जिन शक्तियों को स्थान मिला है, जिन महिला शक्तियों को स्थान मिला है, उन लोगों को पारिवारिक विरासत या फिर पावरफुल पॉलिटिशियन की हैसियत पद मिला है, उस हैसियत से पद मिला है। अब सरकार में महिलाओं की जो भागीदारी है उस पर एक बार चर्चा कर लेता हूं। मध्यप्रदेश में चाहे सरकार की बात हो या फिर संगठन की बात हो, बीजेपी और कांग्रेस के फैसले लेने वाले कोर ग्रुप में पुरुषों का बोलबाला है। अगर पिछले चुनाव में 230 विधानसभा सीटों की बात की जाए, निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में 250 महिला चुनाव मैदान में उतरी थी। बीजेपी की 9 और कांग्रेस की 8 महिलाएँ विधायक उस वक्त विधानसभा में पहुँची। हालाँकि कमलनाथ सरकार गिरने के बाद चुनाव हुए तो महिला विधायकों की संख्या 21 हो गई। मैं आपको आगे यह बताऊँगा कि बीजेपी और कांग्रेस में महिला लीडरशिप को लेकर आंकड़े क्या कहते हैं।
बाकी आप फैसला कीजिए कि किस पार्टी ने महिलाओं को कितना ज्यादा महत्व दिया, दिया तो क्यों दिया, नहीं दिया तो क्यों नहीं दिया। अब मध्य प्रदेश में पिछले 10 साल की बात कर लेते हैं। पिछले 10 साल से मध्य प्रदेश में 5 महिलाएँ मंत्री थीं, लेकिन अभी 3 हैं। यशोधरा राजे सिंधिया, उनके पास है खेल, युवा कल्याण, तकनीकी शिक्षा, कौशल विकास एवं रोजगार। सिंह जो जनजातीय कार्य विभाग और अनुसूचित जाति कल्याण मंत्री है। उषा ठाकुर को संस्कृति, पर्यटन, धार्मिक न्यास और धर्मस्व की जिम्मेदारी दी गई है। अब Mudde Ki Baat यह है कि इस बार शिवराज सरकार में मध्य प्रदेश में महिलाओं की सरकार में हिस्सेदारी कम है। पिछले 20 साल में शिवराज सरकार के तीसरे कार्यकाल यानी कि 2013 में सबसे ज्यादा 5 महिलाएँ मंत्री थी। बखूबी उन्होंने मंत्रालय चलाया। साल 2018 में कमलनाथ सरकार में 28 मंत्रियों में सिर्फ 2 महिला मंत्री थी और उनके नाम क्या थे आपको भी पता होगा, विजय लक्ष्मी साधो और इमरती देवी। इन दोनों को मंत्री बनाया गया, दोनों कैबिनेट मंत्री थी। हाल ही में प्रदेश की बीजेपी सरकार ने महिलाओं को 1000 रुपए महीना देने की लाडली बहिना योजना के तहत घोषणा की, यानी कि साल में 12,000। वहीं कांग्रेस ने सरकार बनने पर 500 रुपए ज्यादा यानी कि 1500 की घोषणा कर दी। लेकिन संगठन और सरकार के अंदर कांग्रेस और बीजेपी की ओर से महिला विंग की लीडरशिप तैयार करने का प्लान क्या है, यह सबसे बड़ा सवाल है। क्योंकि जो अब आपको मैं बताने जा रहा हूं उसे थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। आंकड़ों की बात है। एक समय था जब मध्य प्रदेश में बीजेपी की ओर से उमा भारती, सुमित्रा महाजन, कांग्रेस की ओर से यमुना देवी बड़े चेहरे थे और ये वो चेहरे थे जो अपने आप को मुख्यमंत्री के तौर पर देखते थे। पूरी जनता, पूरा संगठन ये मानती थी कि भाई ये मुख्यमंत्री हो सकते हैं और उमा भारती तो मुख्यमंत्री बनी भी। अब अगर मौजूदा समय में बीजेपी की महिला नेताओं के बारे में बात करें तो ऐसे चलते चलते जो नाम जहन में आते हैं वो माया सिंह सांसद रही, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष के पद पर रही, यशोधरा राजे सिंधिया मंत्री हैं, मीना सिंह मंत्री हैं, कृष्णा गौर जो कि पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल गौर की राजनीतिक उत्तराधिकारी हैं, विधायक हैं, उषा ठाकुर जो कि संस्कृत मंत्री हैं, रंजना बघेल जो कि महिला बाल विकास मंत्री रही, आदिवासी चेहरे हैं, हालाँकि चुनाव हार गई हैं, नीना वर्मा विधायक हैं और मालिनी गौड़ वो भी विधायक हैं। इनमें से कई नाम ऐसे हैं जो मंत्री पद के दावेदार थे लेकिन मंत्री नहीं बन पाए। क्यों नहीं बन पाए? राजनीतिक उठापटक शहमात बेचारी पीछे बैठी हुई। एक तो पार्टी के संविधान के मुताबिक महिलाओं को 30% टिकट मिलने ही चाहिए, जो नहीं मिलते। हालाँकि ऐसी कोई बाध्यता नहीं है, लेकिन हर अधिवेशन में जिक्र इसी तरह का किया जाता है। लेकिन मंत्रिमंडल में 30% भी महिला मंत्री नहीं है फिलहाल मध्य प्रदेश में।
एक छोटा सा उदाहरण ले लीजिए। हाल ही प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने महिलाओं को लेकर एक बड़ी घोषणा की और बड़ी सराहनीय घोषणा, अच्छी घोषणा है। एक हजार रुपए महीना, बारह हजार रुपए साल, लाडली योजना की घोषणा की। अब यह घोषणा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को इसलिए करनी पड़ी क्योंकि महिला बाल विकास उन्हीं के पास है, पुरुष हैं, इसलिए खुद शिवराज सिंह चौहान ने घोषणा की। यह तब से जब से इमरती देवी के चुनाव हारी हैं और उनके पास जो महिला बाल विकास मंत्रालय था वो मुख्यमंत्री के पास आ गया, किसी महिला के पास ये विभाग नहीं है। यानी कि इस विभाग का प्रभार भी अब महिला को अगर दिया गया होता तो और अच्छा होता। बाकी कार्यक्रम में जो महिला मंत्री दिखी हैं वो महज एक खाना पूर्ति हैं। सोचिए अगर उस मंच से कोई महिला मंत्री जनता को अगर संबोधित करती तो कितना अच्छा होता, कितना अच्छा मैसेज होता। लेकिन किसी महिला मंत्री ने मंच से संबोधन ही नहीं दिया, जबकि महिलाओं को लेकर घोषणा थी। बीजेपी में कुछ और महिलाएँ, जैसे सीधी सांसद रीति पाठक, भिंड सांसद संध्या राय, शहडोल सांसद हिमाद्री सिंह और राज्यसभा सांसद के लिए हाल ही में दो नेता चुनी गई हैं, दो नाम हैं, कविता पाटीदार, सुमित्रा वाल्मीकि, क्योंकि अब मोदी जी चाहते हैं कि जो अंतिम पंक्ति की महिलाएँ हैं उन्हें आगे लाया जाए। ये उनका प्रयास है, प्रदेश के संगठन का नहीं है। और इन दोनों नामों के बारे में तो प्रदेश संगठन से पूछा भी नहीं गया, सीधे दिल्ली से नाम ये तय हो गए। अब जरा बताइए कि इन महिला नेताओं में से पार्टी ने किसको बड़ी जिम्मेदारी दी है। प्रदेश में देखा जाए तो पांच केंद्रीय मंत्री हैं, बाकी के हैं वो सब केंद्र से राज्यसभा में भेजे गए हैं, उन्हें उस कोटे में हम नहीं गिनते। क्या कोई केंद्रीय मंत्रिमंडल में है? नहीं। या वाकई किसी और प्रदेश के बड़े नेताओं से इन महिला नेताओं की तुलना आप कर सकते हैं? बड़े नेता नरेंद्र सिंह तोमर हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया बीजेपी में हैं, कैलाश विजयवर्गीय हैं, नरोत्तम मिश्रा हैं, शिवराज सिंह चौहान हैं और तमाम मंत्रिमंडल के मंत्री हैं। इनकी तुलना कर सकते हैं? नहीं कर सकते ना। वहीं विधानसभा चुनाव में 2018 में 230 विधानसभा सीटों में से बीजेपी ने सिर्फ 23 महिला प्रत्याशियों को चुनाव मैदान में उतारा और बीजेपी की 9 महिला प्रत्याशी चुनाव जीती। अब सत्ताधारी बीजेपी के संगठन में शक्ति का क्या स्वरूप है, तो इसके बारे में मैं एक बार आपको बता देता हूं। मध्यप्रदेश बीजेपी में मात्र 10% महिलाओं की हिस्सेदारी है। बीजेपी के प्रदेश कार्य समिति में चार सौ संतानवे सदस्य हैं, जिनमें से सिर्फ बावन महिलाएँ हैं बीजेपी की कार्य समिति में। यानी कि मध्यप्रदेश बीजेपी में केवल 10% महिलाओं की हिस्सेदारी है।
इसके अलावा नौ प्रदेश पदाधिकारी हैं और तीन प्रवक्ता हैं। बीजेपी कोर कमेटी में सीएम, प्रदेश अध्यक्ष समेत 20 सदस्य हैं। इनमें से अहम फैसले लेने वाली कमेटी में दो महिला पदाधिकारी हैं। इनमें से मध्य प्रदेश से सिर्फ कविता पाटीदार। और सबसे बड़ी बात कि अगर आप इनमें से किसी भी महिला पदाधिकारी, महिला सांसद या महिला जो विधायक हैं, जब आप उनसे बात करेंगे तो पता चलेगा कि ये अपने अपने इलाकों के लिए, अपने अपने इलाकों की योजनाओं के लिए, विकास के लिए दौड़ती भागती हुई थक जाती है। लॉबिंग तो दूर की बात है, खुद के लॉबिंग के लिए दूर की बात है। और आज भी वही मानसिकता है कि महिला अगर पद पर आ गई तो भाई साहब क्या होगा। तो वो सोचिए, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति के पद पर बैठाकर एक संकेत दिया और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अनुसुईया उइके, जो कि छिंदवाड़ा से आती हैं, उन्हें राज्यपाल बनाकर भी संकेत दिया। लेकिन हमारे प्रदेश संगठन में किस बात का डर है? क्या महिलाओं को उस तरीके से आगे किया गया? किसी महिला को प्रदेश अध्यक्ष बनाया? आप, आप हाल के समय का नाम बताइए कि किसी महिला को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया गया हो। उप मुख्यमंत्री ही बना देते, बीस साल से तो नहीं, बाकी की बात बाद में। क्या क्या जितने भी नाम मैंने गिनाए हैं इसमें ये तमाम संगठन के लोग, तमाम कार्यकर्ता, तमाम नेता जो नाम दिखाएँ, आप कल्पना कर सकते हैं कि इनमें से कोई मुख्यमंत्री बन सकता है? हालाँकि मोदी जी का जो दौर है, अमित शाह का दौर है, उसमें आप कोई भी कल्पना कर सकते हैं, लेकिन इसके पहले क्या प्रदेश संगठन किसी महिला मुख्यमंत्री के तौर पर किसी के नाम आगे करेगा? लगता नहीं। अब जो स्थिति बीजेपी में है वही स्थिति कांग्रेस में। तो कांग्रेस की बात कर लेते हैं। लंबे समय तक कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष महिला के तौर पर सोनिया गांधी रही और मध्य प्रदेश कांग्रेस में महिलाओं को वो स्थान नहीं मिला है। ना तो महिला कांग्रेस अध्यक्ष बन पाई है प्रदेश की और ना ही कोई महिला मुख्यमंत्री बन पाई है, क्योंकि जमुना देवी तब तक थी तब तक लग रहा था कि शायद एक आदिवासी चेहरे के तौर पर जमुना देवी निकल कर आ जाए। रहा सवाल 2018 में आई कांग्रेस सरकार का, तो उस मंत्रिमंडल में बीजेपी ने तो चलो फिर भी एक ज्यादा दे दिया, लेकिन कांग्रेस में सिर्फ दो ही महिला मंत्री थी, विजय लक्ष्मी साधु और इमरती देवी। बाद में हिना कावरे को विधानसभा उपाध्यक्ष बना दिया, क्योंकि एक ट्राइबल कार्ड कांग्रेस सामने रखना चाहती थी, जबकि कांग्रेस के हर अधिवेशन में महिलाओं को 35% भागीदारी की बात होती है। सोनिया गांधी खुद इसकी तरफदारी करती है। वहीं पिछले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने 28 महिला उम्मीदवारों पर भरोसा जताया था और कांग्रेस 8 महिलाएँ चुनाव जीतकर विधानसभा पहुँची थी।
अब मौजूदा वक्त में कांग्रेस के प्रदेश संगठन में महिलाओं की हिस्सेदारी पर एक नजर डाल लेते हैं। कांग्रेस में 50 उपाध्यक्षों में से सिर्फ 5 महिलाएं, 105 महासचिवों से में से सिर्फ महज 14 महिलाएं। कांग्रेस ने पूरे प्रदेश में पन्ना जिले में सिर्फ एक महिला जिलाध्यक्ष बनाई है, उनको कमान दिया है कांग्रेस जिला कमेटी की अध्यक्ष शारदा पाठक। और वहीं अहम लेने वाली जो कमेटी है, इस कमेटी में भी पूर्व सीएम और पीसीसी के जो मुखिया हैं कमलनाथ, नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह समेत 22 सदस्य हैं, लेकिन एक ही महिला प्रतिनिधि है और उनका नाम है शोभा ओझा। साथ ही 2024 में लोकसभा चुनाव है और ऐसे में यहां महिलाओं की भागीदारी कितनी है इस पर भी बात कर लेते हैं। सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में 78 महिलाएं जीती थी। कहा यह जा रहा है कि महिला सांसदों में से अब तक सर्वाधिक भागीदारी है ये। अब चुनाव आयोग ने कहा था कि लोकसभा की 542 सीटों के लिए सर्वाधिक 40 महिला उम्मीदवार ने बीजेपी के टिकट पर चुनाव जीती, जबकि कांग्रेस के टिकट पर सिर्फ पार्टी की वरिष्ठ नेता सोनिया गांधी ने ही महिला उम्मीदवार के तौर पर रायबरेली से जीत दर्ज की। तो ये तमाम समीकरण खासकर महिलाओं को लेकर, मैं किसी की आलोचना करना नहीं चाहता, मैं किसी पार्टी की आलोचना करना नहीं चाहता, मैं किसी आ, संगठन की आलोचना नहीं करना चाहता, मैं किसी भी राजनीतिक पार्टी की जो नीति निर्धारक समिति होती है उसकी आलोचना नहीं करना चाहता। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आप कांग्रेस हो या बीजेपी, मध्यप्रदेश की चर्चा कर लेता हूं, क्या आप ये उम्मीद कर सकते हैं आज के दौर में, सोचकर देखिए कि कोई महिला नेता को मुख्यमंत्री के तौर पर स्थापित किया जाए, उप मुख्यमंत्री के तौर पर स्थापित किया जाए, कांग्रेस या बीजेपी कोई भी, क्या राजनीतिक पार्टी सोच सकती है कि किसी महिला उम्मीदवार को बतौर प्रदेश अध्यक्ष क्यों नहीं बनाया जा सकता? अगर महिला सांसद, अगर महिला विधायक अपने इलाके में दौड़ भाग कर सकती हैं, वहां पर वो जनता को प्रभावित कर कर जीत कर आ सकती हैं, तो प्रदेश को क्यों नहीं चला सकती? क्यों नहीं चला सकती? क्या डर है या कोई संकोच है, या फिर महिलाओं को कमतर आंका जाता है कि भाई जितनी दौड़ धूप नहीं कर पाएंगी, दौरे नहीं कर पाएंगी। तो जब महिलाएं प्लेन उड़ा सकती हैं, जब वो सेनाओं में बंदूक हाथ में लेकर बॉर्डर पर जा सकती हैं, तो संगठन का काम क्यों नहीं कर सकती, यात्राएं क्यों नहीं कर सकती, रैलियां क्यों नहीं कर सकती, बैठकें क्यों नहीं ले सकती? आलोचना नहीं कर रहा हूं, बात कर रहा हूं। डर लगता है या फिर वही मानसिकता? चलिए आगे बढ़ लेते हैं। पार्टियां खुद फैसला करें, वो खुद चर्चा करें। और अब तो बहुत कुछ होने वाला है। देखा जाए तो कांग्रेस में नई तरीके से एक परिवर्तन की बयार चल रही है। अभी तो मल्लिकार्जुन खड़गे अपनी कमेटी बना रहे हैं और बीजेपी में भी केंद्र में मंत्रिमंडल विस्तार होने वाला है और उम्मीद है कि शायद किसी महिला को केंद्रीय मंत्री बनाया जाए। इंतजार करना पड़ेगा, संकेत तो अच्छे हैं। मध्य प्रदेश में भी मंत्रिमंडल विस्तार होने वाला है, शायद उम्मीद की जा रही है कि 30 या 35% उन्हें स्थान मिल जाए। देखते हैं।